IGNOU की तरफ से एक अपडेट किया गया है जिसमें आपको ये बताया गया है कि दिसंबर 2021 टर्म इन एग्जामिनेशन के रिजल्ट का पांचवा अपडेट आ चुका है, जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। रिजल्ट चेक करने के लिए आपको इस वाले पोर्टल पर आना होगा, इसका लिंक नीचे दिया गया है। इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर आपका रिजल्ट आया होगा तो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है, इनरोलमेंट नंबर not found बता रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जो अपडेट आया है इसमें आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है, आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना होगा। और अब बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। ये आपके दिसंबर 2021 टर्म इन एग्जामिनेशन का पांचवा अपडेट है। इससे पहले चार अपडेट आ चुके हैं जिसके बारे में मैंने आपको टाइम टू टाइम बताया है। और ये जो अपडेट किया गया है ये 12 अप्रैल के बाद सीधा 21 अप्रैल को आया है। और इसके अलावा बीच में भी अपडेट आया है, लेकिन वेबसाइट पर इसको आज पब्लिश किया गया है। और ये जो आपके एग्ज़ाम के रिज़ल्ट का पांचवा अपडेट आया है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट का रिज़ल्ट अपडेट किया गया है, यानी कि इसको आप बिग अपडेट कह सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा 21 अप्रैल के डेट में इनके दो सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, एमसी प्रोग्राम के स्टूडेंट है। इसके अलावा इनका देख सकते हैं, इनके भी दो सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। इनका आप देख सकते हैं, इनका सिर्फ एक सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है जो कि पेंडिंग था, एमसी प्रोग्राम के स्टूडेंट है। और इनका देख सकते हैं, इनके दो सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। और इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये जो आपका रिजल्ट है वो 21 अप्रैल के डेट में आपको वेबसाइट पर पब्लिश करके बताया गया है, लेकिन पोर्टल पर रिजल्ट इससे पहले भी अपडेट किया गया है 12 से लेकर के 21 अप्रैल के बीच में। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 19 अप्रैल के डेट में भी बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट जो है पोर्टल पर अपडेट किया गया है। जैसे कि आप इनका देख सकते हैं, बीएसजी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इनके तीन सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। नंबर वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपका ये कन्फ्यूज़न है कि एग्ज़ाम में पास होने के लिए कितना नंबर चाहिए, तो उसके लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको प्रोग्राम वाइज सभी डिटेल्स मिल जाएगा। और आप इनका देख सकते हैं, इनके भी यहाँ पर दो सब्जेक्ट का रिजल्ट अपडेट किया गया है, एम कॉम प्रोग्राम के स्टूडेंट है, इनका देख सकते हैं बी कॉम जी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और 19 अप्रैल के डेट में इनके तीन सब्जेक्ट का रिजल्ट अपडेट किया गया है। और नंबर वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको ऐसा लगता है कि जितना नंबर आपको मिलना चाहिए था, या फिर अगर आपके आंसर शीट को ठीक से चेक नहीं किया गया है, या फिर टोटलिंग में कुछ भी आपको मिस्टेक लगता है, या फिर आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है, तो ऐसे में आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। री इवेल्युएशन यही होता है कि आप अपने आंसर शीट को दोबारा से चेक करवा सकते हैं, लेकिन ये फ्री में नहीं होता है, इसके लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं। या फिर आप अपने आंसर शीट का स्कैन कॉपी पीडीएफ फॉर्मेट में मंगवा करके भी देख सकते हैं।
उसके लिए आपको कहाँ से अप्लाई करना होता है, उसके लिए आपको इस वाले पोर्टल से ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको सब कुछ डिटेल में पता चल जाएगा। और इसके अलावा इनका देख सकते हैं, बी कॉम जी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और 19 अप्रैल के डेट में इनके दो सब्जेक्ट का रिजल्ट पोर्टल पर अपडेट किया गया है। पासिंग नंबर वगैरह के बारे में आप नीचे दिया गया वीडियो देख सकते हैं। B L I S programme के स्टूडेंट है, इनके एक सब्जेक्ट का रिजल्ट अपडेट किया गया है। इनका देख सकते हैं, इनके भी दो सब्जेक्ट का रिजल्ट पोर्टल पर अपडेट किया गया है। इसके अलावा ऐसे बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्हें एग्जाम में बहुत ही कम नंबर दिया गया है। आपको कम नंबर क्यों दिया गया है ये आपको पता होगा। जैसे कि आप यहाँ पर एक स्टूडेंट का देख सकते हैं, इन्हें 100 में से सिर्फ 8 नंबर दिया गया है। इनका आप देख सकते हैं 100 में से सिर्फ 9 नंबर दिया गया है। इनका आप देख सकते हैं 100 में से 0 नंबर दिया गया है, यानी कि कोई नंबर ही नहीं दिया गया है। इनका आप देख सकते हैं 50 में से सिर्फ एक नंबर दिया गया है। तो ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि अगर आपको ऐसा लगता था कि आपको और नंबर मिलना चाहिए तो आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर आंसर शीट का स्कैन कॉपी मंगवा करके देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको और भी डिटेल में पता चल जाएगा। तो लास्ट में आपको इतना ही कहना है कि अगर आपके एग्ज़ाम का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है, अगर इनरोलमेंट नंबर not found आ रहा है तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना होगा। अभी बहुत सारे अपडेट आने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। और अभी तक आपने मुझे Instagram और Twitter पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर सकते हैं। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.